हलो फ्रेंज इलेक्ट्रोवाइज एक्सपेरिमेंट चैनल पर आपका स्वागत है फ्रेंज ए मेरा जो हीटर था इसमें जो क्वाइल लगा हुआ था वो 1500 वाट का था तो अब इसमें हम लोग 2000 वाट का कवाईल लगाएंगे और इसको मेजर करने वाला लेना पड़ेगा ताकि आप मेजर करसकें तो फ्रेंज इसको मेजर करने पार क्या होगा च्छे सिसका मेजरमेंट पता कर पाएंगे कि मेरी स्प्रिंग इतनी बड़ी होनी चाहिए ताकि बाद में हम लग क्या करते हैं कुछी में लगा के अगर हम लोग उसको इसको करते हैं तो बाद में प्रॉबलम हो जाता है कहीं पर जो रजिस्टेंस होता है वो इक्वली डिवाइड नहीं हो बाता है जिसके कारण मेरा जो हीटर होता है उस जितना बड़ा वायर में मेजर किया हूँ इसी के बराबर मैं अपने इस्प्रिंग को इस्ट्रेच करूंगा अबस्ञक्री करूंगा एस्ट्रेच करhen झाल, भैसे को इस्ट्रेच हुआए καल— बלत्रेच करूंगा इसी करूंगा तो फ्रेंस से मेरा हो चुका है अब चलिए इसके पीछे जो है जमपर वायर लगा के इसको जो है कनेक्ट कर देंगे सप्लाई से कर दो है कर दो है अगर आप केबल यूज कर रहें तो इस पार्क निकलता है उसको कैसे ठीक करें उसके लिए मैंने प्लग और हीटर के पास बताया था कि कापर का वायर यूज करेंगे जिससे जो है इस पार्क जो प्रोड्यूस होता है वो कम हो जाएगा तो चलिए हां पर हम लोग कापर यू कर लेंगे जिससे इस पार्किंग ना हो तो फ्रेंस से देखिए मेरा वायर है चलिए इसको कट करके लगा देते हैं तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यहां पर मैं लाश्ट छोर पे जो हीटर में मेरा वायर फ्रेंस चलिए अब आप और इसको सीधा करके और इसको चला के देखते हैं 2000W का spring है तो देखेंगे कि कितना अच्छा हीट प्रोवाइट करेगा कितना अच्छा हीट देगा चलिए इसको एक बार अब लगा के देखते हैं तो फ्रेंज आप देख सकते हैं मेरा हीटर जो है 2000W का है बहुत ही अच्छे स्वर्क कर रहा है कहीं भी इसपार का प्रोब्लम नहीं है फ्रेंज यह बहुत ही अच्छे स्मेरा हीटर अब वर्क करने लगा है आप मेरे इस इलेक्ट्रोबाज एक्सपरिमेंट चैनल पर बने रहिएगा मैं इसी प्रकार से टेक्निकल वीडियो बनाता रहूँगा सो थैंक्यू जैहिंद जैभारत